Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं anda palak की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में तीन tbsp तेल अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी, एक बादियान का फूल और हाफ टी स्पून जीरा। कुछ सेकंड्स तक इन खड़े मसालों को तेल में सोटे कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। प्याज को हम तेल में गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक tbsp अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक मैंने इसे तेल में एक मिनट तक फ्राई कर लिया है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे पालक। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पालक को बारीक काट लिया है और हाई फ्लेम पर पालक को दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। तो देखिए, मैंने हाई फ्लेम पर सिर्फ दो मिनट के लिए पालक को फ्राई किया है और आप देख सकते हैं कि ये सॉफ्ट होने लगी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर। तो कुछ देर तक तेल में फ्राई करने के बाद जब टमाटर सॉफ्ट होने लगे तब हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे, जैसे कि हाफ टी स्पून या फिर स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर और एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर। तीन से चार tbsp पानी ऐड कर देंगे और इन सूखे मसालों का कच्चापन दूर होने तक हम इसे दो मिनट तक खुले में भूनेंगे। पालक और अंडे का ये कॉम्बिनेशन बहुत ही शानदार है और कुछ ही मिनटों में मज़ेदार सी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मसालों का कच्चापन दूर होने तक मैंने इसे दो मिनट के लिए भून लिया है। अब इसे कवर करके 10 से 12 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो 10 से 12 मिनट तक इसे कवर करके पकाने के बाद हम देखेंगे कि इसमें से तेल भी रिलीज़ होने लगा है और पालक और मसालों की अच्छे से भुनाई हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसे एक बार चेक कर लेंगे।
और इसमें एक टेबलस्पून मलाई ऐड कर देंगे, या फिर आप फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये दोनों चीज़ें बिल्कुल ऑप्शनल है। तो पालक के कड़वेपन को बैलेंस करने के लिए और सब्ज़ी को बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए हम इसमें एक टेबलस्पून मलाई या फिर फ्रेश क्रीम ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधा कप पानी ऐड करके मिला लेंगे इसे। और साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए अंडे। तो हमने चार उबले हुए अंडों को इस तरह सेंटर में से कट कर लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो अंडे ऐड करने के बाद मैंने इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर और पका लिया। तो देखा आपने कैसे झटपट और आसानी से कितनी बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हो गई। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून कसूरी मेथी, साथ ही में ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे सर्व कर लेंगे। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।